हेलो दोस्तों, ये है Stock Market Paradise. देखिए, आज जिस हम कंपनी की बात करेंगे इसमें आपको अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला और फिर कुछ टाइम बाद आप देखोगे ऑलमोस्ट हाफ डे निकल चुका था और उसके बाद आपको इसमें UPPER CIRCUIT देखने को मिला। हो सकता है आप समझ गए होगे मैं किस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ। अगर आप इसके शेयर होल्डर हैं तो आप समझ गए होगे। तो आपको अपसाइड मूवमेंट ओपन होते हुए दिखाई दिया, जैसे ही मार्केट ओपन होता है तो अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला और फिर आपको कुछ हाफ डे के आसपास आपको UPPER CIRCUIT देखने को मिलता है। जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं उसका नाम है मरीन इलेक्ट्रिकल्स। इसके बारे में आपको डिटेल पता ही होगी क्योंकि मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि किस तरीके से ये कंपनी आपको देखने को मिलती है। अगर शॉर्ट में मैं आपको बताऊं तो इलेक्ट्रिकल ऑटोमेशन में ये कंपनी काम करती है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस में भी ये कंपनी काम करती है। तो बहुत ही अच्छी आपको ये कंपनी देखने को मिलती है। हालांकि आप देखोगे लॉन्ग रन में अगर आप देखोगे एक साल का चार्ट पैटर्न ओपन कीजिए अपने मोबाइल में और देखिए कि किस तरीके से जो स्टॉक का प्राइस आपको नीचे आता हुआ देखने को मिल रहा है। कुछ टाइम अगर आप देखोगे थोड़ा सा अपसाइड मूवमेंट देखने को मिलता है, फिर से नीचे आ जाता है ये स्टॉक और अभी आपको अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल रहा है। हालांकि बहुत अच्छा आपको यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिल रहा है। सब कुछ लेवल्स हम देखते हैं किस तरीके से आपको यहाँ पे एक्शन लेना है, क्या आपको फ्रेश एंट्री करनी चाहिए या फिर एग्जिट कर लेना चाहिए, क्योंकि अच्छा पॉइंट आपको देखने को, अच्छे लेवल्स आपको देखने को मिल रहे हैं स्टॉक में, या फिर यहाँ पे फ्रेश एंट्री करके या फिर एवरेज बाइंग करनी चाहिए। एवरेज बाइंग क्या होती है, यानी कि आपके पोर्टफोलियो में पहले से ही स्टॉक है और अगर आपके पास सौ क्वांटिटी है तो आपने यहाँ पे पचास क्वांटिटी बाई कर लोगे इस लेवल पे, जिससे कि आपका जो प्राइस एवरेज हो जाए, या फिर सौ क्वांटिटी आपके पास है पचास क्वांटिटी मैं बेच दूँ, एग्जिट कर दूँ, जिससे कि मेरा प्रॉफिट जो है वो मिनिमाइज आपको देखने को मिले लॉस और मैक्सिमाइज आपको देखने को मिले प्रॉफिट। तो क्या करना चाहिए ये सब कुछ हम डिटेल में देखते हैं किस तरीके से आपको स्टॉक ये देखने को मिलता है। अगर बात करें मरीन इलेक्ट्रिकल्स की, ये शिपयार्ड में कंपनी आपको देखने को मिलती है। पहले ये गवर्नमेंट के शिप बनाती थी, अब प्राइवेटली भी ये बनाने लगी है। कुछ भी पार्ट्स भी ये कंपनी अब बनाती है शिप्स के। ओवरऑल अगर आपको डिटेल में फंडामेंटल जानने हैं तो मैंने कल आपको वीडियो डाल दी थी मरीन इलेक्ट्रिकल्स के ऊपर, डिटेल में मैंने मरीन इलेक्ट्रिकल के बारे में बताया हुआ है। आज हम केवल लेवल्स देखेंगे क्योंकि ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे आज के दिन हाफ डे के बाद आपको ये स्टॉक UPPER CIRCUIT में देखता, देखने को मिला। अगर बात करें यहाँ पे वन डे की, तो यहाँ पे एक दिन का चार्ट अगर हम ओपन करें तो आप देखोगे ऑलमोस्ट इलेवन फिफ्टी टू के आसपास से आपको देखने को मिला कि जो स्टॉक है ये UPPER CIRCUIT में लग चुका था। अगर आप यहाँ पे देखोगे किस तरीके से प्राइस मूवमेंट आपको देखने को मिला इस स्टॉक में, तो यहाँ पे आप देखिए ओपन होता है ये अट्ठाईस पॉइंट पाँच रुपये पे और ये बहुत ही शानदार तरीके से फिर आपको ऊपर जाता हुआ देखने को मिला। थोड़ा सा ये डाउन देखने को जरूर मिला, हल्का सा, फिर आप देखोगे अपसाइड मूवमेंट इसने दिया और थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ इस फेज में। अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट नाइन थर्टी से लेकर ये इलेवन ओ क्लॉक टेन फोर्टी फाइव तक ये आप देखो कंसोलिडेट हुआ, उसके बाद इसने अपसाइड मूवमेंट दिया, फिर थोड़ा कंसोलिडेट हुआ और अपसाइड मूवमेंट देने के बाद ये उस लेवल पे पहुंच चुका जहाँ पे UPPER CIRCUIT कंपनी का था। स्टॉक का UPPER CIRCUIT जहाँ पे होता है वहाँ पे ये आया, इसकी स्टॉक की प्राइस आई और यहाँ पे UPPER CIRCUIT लग चुका। तो आप देखोगे बहुत ही शानदार आज को आपको इसमें परफॉर्मेंस देखने को मिला। हालांकि अगर यहाँ पे क्वेश्चन आए क्या हमें यहाँ पे बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या ये अच्छा लेवल है सेलिंग करने के लिए, तो अगर आपने कल की वीडियो देखी है तो मैंने आपको सब कुछ क्लियर कर दिया था कि अगर आपको बाय करना है तो कहाँ पे करना है। अगर मैं और डिटेल में बताऊँ कि कल हमने जो बात की थी किस तरीके से लेवल्स देखे थे, तो मैंने आपको बताया था कि अगर आप एंट्री करना ही चाहते हो, वैसे तो मैंने आपको ये लेवल भी दिया था कि अगर आपको बहुत सेफ एंट्री करनी है तो इसके बाद आप करना। इसके बाद अगर यहाँ पे आप देखोगे एक दो दिन या तीन दिन जो स्टॉक है इसके ऊपर ट्रेड करता है, उसके बाद आप एंट्री कर सकते हो। लेकिन अगर आप अभी एंट्री करना चाहते हो तो 28.5 रुपीज़ पे आप एंट्री ज़रूर कर सकते हो, लेकिन जो एक स्टॉप लॉस आपका रहेगा वो रहेगा 27 रुपीज़ का, और 27 रुपीज़ को आज इसने टच नहीं किया है। तो अगर आप एंट्री कर चुके थे 28.5 रुपीज़ पे, तो आज के दिन आपने एंट्री की, आज ही के दिन आपने बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। फिर मैंने कहा था कि अगर आपको दूसरा स्टॉप लॉस अगर लगाना है, अगर इतना टाइट स्टॉप लॉस आपको नहीं लगाना है, डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस नहीं लगाना है, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एक स्टॉप लॉस आपको ये मैंने दिया था ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ या फिर ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव रुपीज़ का ये आपको मैंने स्टॉप लॉस दिया था। अगर इस स्टॉप लॉस को भी आपको नहीं लगाना तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ ये आपका लास्ट स्टॉप लॉस रहेगा। इस, इसको तो आपको लगाना ही लगाना है, ये मस्ट स्टॉप लॉस है आपके लिए, क्योंकि यही है वो स्टॉप लॉस जो आपकी कैपिटल को खोने से बचाएगा। तो अगर आपने यहाँ पे कहीं एप्लीकेशन की थी, अगर यहाँ पे फ्रेश एंट्री की थी, तो आपको बहुत ही शानदार यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। हालांकि क्वेश्चन आ रहा है कई लोगों का कि सर मैंने तो यहाँ पे तीस रुपये में बाइंग की थी, अट्ठाईस रुपये में बाइंग की थी, छब्बीस रुपये में बाइंग की थी, तो क्या मैं अभी प्रॉफिट बुक कर लूँ? तो नहीं करो, नहीं करो, क्योंकि जो आपका टारगेट है ये अनलिमिटेड है। देखिए टारगेट आपका अनलिमिटेड है, कोई भी यहाँ पे सीमा नहीं है। अगर आपका एट्टी रुपीज़ जो स्टॉक है जाता है कोई बात नहीं, यहाँ पे आपका टारगेट अनलिमिटेड रहेगा। लेकिन एक चीज़ जो आपको याद रखनी है, स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस आपको रखना है ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का। अभी अगर आप चाहो तो ट्रेल कर सकते हो स्टॉप लॉस, कुछ इस लेवल पे आप स्टॉप लॉस रख सकते हो, यानी कि थर्टी रुपीज़ का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। थर्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस अगर ये ब्रेक करता है फिर आपको थोड़ा सा डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे चार्ट पैटर्न देखोगे अपसाइड मूवमेंट देखने को मिलता है, फिर डाउन साइड मूवमेंट में बहुत ज़्यादा नीचे आपको स्टॉक देखने को मिलता है। अगर बात करें यहाँ पे वन ईयर का चार्ट पैटर्न मैं ओपन करके बताऊँ आपको, तो यहाँ पे देखिए अपसाइड मूवमेंट आपको बहुत बार देखने को मिला, बहुत दफ़ा आपको ऐसा देखने को मिलेगा स्टॉक में ये अपसाइड मूवमेंट होता है, लेकिन उसके कुछ दिन बाद आप देखोगे कि नीचे आ जाता है स्टॉक। यहाँ पे देखिए अपसाइड मूवमेंट हुआ, फिर से नीचे आ गया स्टॉक, यहाँ पे अपसाइड मूवमेंट हुआ, फिर से नीचे आ गया, अपसाइड मूवमेंट नीचे आ गया, अपसाइड मूवमेंट नीचे आ गया, अपसाइड मूवमेंट नीचे आ गया। अब मैं बहुत बार बोल चुका हूँ अपसाइड मूवमेंट नीचे आ गया, क्योंकि यही हो रहा है स्टॉक में।
देखिए, कोई भी स्टॉक डायरेक्ट ऐसे नीचे आ जाए इम्पॉसिबल, कोई भी कंपनी में ऐसा नहीं हो सकता कि कंपनी डायरेक्ट नीचे आ जाए। ऐसा होगा तो प्रमोटर भाग जाएंगे, कंपनी के जो ओनर्स हैं वो भाग जाएंगे कि इस कंपनी में हमें काम नहीं करना है। हालांकि हम इस कंपनी के मालिक हैं, लेकिन इस तरीके से कंपनी अगर परफॉर्मेंस करेगी तो हम तो डूब जाएंगे। तो प्रमोटर भी निकल जाएंगे, रिटेलर्स भी निकल जाएंगे, सब निकल जाएंगे, कंपनी जीरो हो जाएगी। जब भी आप कंपनी को लॉस में देखोगे कुछ इस तरीके का आप पैटर्न देखोगे, धीरे धीरे अगर स्टॉक नीचे जा रहा है तो कुछ इस तरीके से ही जाएगा, ना कि आपको डायरेक्टली नीचे जाता हुआ देखने को मिलेगा। अगर ऐसा देखने को मिलेगा मतलब समझ लीजिए कंपनी में बहुत बड़ा खतरा आ चुका है। और ये जो मूवमेंट है आप देखोगे ये थोड़ा प्राइस रिवर्सल ज़रूर हुआ है, लेकिन हालांकि अगर आप यहाँ पे कंपैरिजन करो इन सभी प्राइस रिवर्सल से तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्राइस रिवर्सल देखने को मिला है। ऑलमोस्ट एट रुपीज़ का आपको प्राइस रिवर्सल देखने को मिला है। और अगर एवरेज निकालें तो यहाँ पे पाँच रुपये का, छः रुपये का स्टॉक जो प्राइस रिवर्सल है वो आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे मान लीजिए थर्टी फाइव रुपीज़ पे मान लीजिए ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे आप देखोगे ऑलमोस्ट थर्टी एट रुपीज़ पे आपको जो प्राइस रिवर्सल है यहाँ पे देखने को मिला। फिर इसके बाद फिर ये डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला। तो ऑलमोस्ट आप देखोगे पाँच से छः रुपये ही आपको, मैक्सिमम पाँच रुपये ही आपको देखने को मिलेगा कि जो स्टॉक का प्राइस है ये आपको रिवर्सल देखने को मिला। उसके बाद फिर नीचे आ जाता है। लेकिन ये जो अभी चल रहा है, अभी जो स्टॉक UPPER CIRCUIT में लग चुका है, अब इसके बाद आप देखोगे कल के दिन आपको ये पैंतीस रुपये पार करता हुआ देखने को मिलेगा। इसको तो क्रॉस करने ही वाला है, हालांकि कुछ टाइम के लिए करे या आप देखोगे कि एक दो दिन और ऊपर जा सकता है, तो उसका भी हम देखेंगे कि किस तरीके से हमें ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। सब कुछ हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से स्टॉक हमें देखने को मिलेगा। और अगर अभी आप सोच रहे हो कि फ्रेश एंट्री मुझे करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो फिलहाल तो अभी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऑलमोस्ट आपको जो मैंने टारगेट दिए थे ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव रुपीज़ पे आप एंट्री कर सकते थे। लेकिन अभी अगर आप एंट्री करने की सोच रहे हो तो मत करना, ये अभी सही टाइम नहीं है। लेकिन जैसे ही थर्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर आता है और दो तीन दिन या चार दिन जब भी आप देखोगे कंसोलिडेट होता है स्टॉक और थोड़ा सा अपसाइड मूवमेंट देता है, यहाँ पे आप फ्रेश एंट्री कर सकते हो, क्योंकि फिर आपको अच्छा लेवल देखने को मिलेगा। और जो स्टॉप लॉस रहेगा आपका ऑलमोस्ट आपको देखने को मिलेगा इस प्राइस पे थर्टी रुपीज़ पे आपको स्टॉप लॉस रखना है। अगर आप एंट्री करते हो थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स पे तो आपका स्टॉप लॉस रहेगा थर्टी रुपीज़। और अगर आपने ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव रुपीज़ पे एंट्री ली है, जो कि मैंने कल आपको बताया था, तो उसमें जो आपका स्टॉप लॉस है ट्वेंटी सेवन रुपीज़ है। ट्वेंटी सेवन रुपीज़ को जब तक टच नहीं कर सकता और टच नहीं करता है तब तक आपको एग्जिट नहीं करना है। और ज़्यादा अगर आपको थोड़ा टाइट स्टॉप लॉस नहीं रखना है तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ आप रख सकते हो। और अगर आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना है तो आप थर्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा लीजिए तो ऑलमोस्ट आपको 1.5 रुपीज़ का प्रॉफिट देखने को मिलने ही वाला है। अगर यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होता है तीस रुपये पे तो इतना तो आप प्रॉफिट ले जाने ही वाले हो। तो ट्रेलिंग करना हो, अगर आपको ट्रेल करना हो स्टॉप लॉस तो आप वो भी कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको स्टॉक देखने को मिलता है। अगर यहाँ पे फिर से मैं बता दूँ, फ्रेश एंट्री की अगर सोच रहे हो तो अब भी मत करना, अब भी UPPER CIRCUIT में लग चुका है स्टॉक और ये अच्छा टाइम नहीं है एंट्री के लिए। जब भी आपको थर्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा, थोड़ा अपसाइड मूवमेंट देखने को मिलेगा, तीन से चार दिन या एक हफ्ते जितना भी टाइम आपको लेना हो, अगर इसके ऊपर ये ट्रेड करता है फिर आप एंट्री ले सकते हो, अच्छा लेवल फिर आपको देखने को मिल सकता है। और ऑलमोस्ट जो टारगेट आपका रहेगा ये आपका फोर्टी से फोर्टी फाइव रुपीज़ आपको टारगेट देखने को मिलेगा। तो फ़िलहाल के लिए अभी आपको स्टॉक को होल्ड करना है, जो भी twenty eight, thirty, thirty two पे लेके बैठे हुए हैं होल्ड कीजिए, अच्छे लेवल के लिए आप होल्ड कीजिए और हो सकता है आपको बहुत अच्छा लेवल देखने को मिले और जो स्टॉक है वो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देकर जाए। तो अभी आपको मैंने सारे लेवल बता दिए किस तरीके से आपको एक्शन लेना है और ये सारे लेवल्स आपको ध्यान में रखने हैं, खासकर स्टॉप लॉस आपको ज़रूर ध्यान में रखना है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं विदाउट स्टॉप लॉस ये काम करते हैं, फिर बोलते हैं कि सर मैं सेवेंटी रुपीज़ पे ख़रीद चुका था, अब इतने रुपए पे आ चुका हूँ, ट्वेंटी फाइव पे आ चुका हूँ, अब मैं क्या करूँ। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन का कोई आंसर नहीं कर सकता, कोई भी कमेंट बॉक्स में आपके ऐसे क्वेश्चन के आंसर नहीं करेगा। और जिन लोगों ने आपको सेवेंटी रुपीज़ पे एप्लीकेशन के लिए बोला था कि आप यहाँ पे फ्रेश एंट्री कर लो और स्टॉप लॉस नहीं बताया था, तो उसके लिए मैं आपसे सॉरी माँगता हूँ, मैं आपसे सॉरी बोलता हूँ कि इस तरीके से आपको या तो सलाह नहीं लेनी चाहिए थी या फिर जो लोग हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जो एंट्री है उसके साथ स्टॉप लॉस भी ज़रूर बताया करें, क्योंकि विदाउट स्टॉप लॉस अगर आप जानते हैं कि कैपिटल किसी की भी लूज़ हो सकती है और किसी भी एक स्टॉक में पूरी कैपिटल लूज़ कर देना ये अच्छी बात नहीं है, तो प्लीज़ आप स्टॉप लॉस बताया करें। और आप लोगों से भी मेरा रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अच्छे से देखा करें लोगों की, अगर आपको समझ में नहीं आता दूसरी वीडियो देखिए, और मैं तो आपको लेवल्स अच्छे से बता ही देता हूँ कि कहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होने वाला है, किस लेवल पे आपको बाय करनी है, कब आपको बाय करनी है, कब आपको फ्रेश एंट्री नहीं करनी है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखिए एंट्री हमें कहाँ पे करनी है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, क्योंकि एक अच्छा लेवल हमें देखना होता है कि यहाँ पे हम एंट्री करेंगे और फिर कहाँ पे हमें एग्जिट करना है ये भी हमें सोचना होता है। तो उसी तरीके से हमें सारे एक्शन लेने होते हैं। तो सारी डिटेल में हमने समझा मरीन इलेक्ट्रिकल्स के बारे में। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, फैमिली मेम्बर्स का डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचे और सभी लोगों को हेल्प मिल पाए। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।